नमस्ते योग साथियों, तो आज हम पढ़ने वाले हैं Dhyanabindu Upanishad. जैसा कि आपने इसके पहले वाले उपनिषद के वीडियो को नहीं देखा है तो आप जाकर के प्लेलिस्ट से आप उन सभी वीडियो को देख लीजिए, जिससे कि आपकी नॉलेज और भी इन्हांस हो जाए। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Dhyanabindu Upanishad. तो Dhyanabindu Upanishad में हम क्या-क्या चीज़ें डिस्कस करेंगे तो उसके बारे में हम थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, ध्यान योग का महत्व, इम्पोर्टेंस ऑफ ध्यान योग, आखिर ध्यान योग का महत्व क्या है उसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। प्रणव का स्वरूप और ध्यान, किस प्रकार से हमें प्रणव का ध्यान करना है और उसका स्ट्रक्चर क्या है, उसका स्वरूप क्या है, उसके बारे में भी हम जानेंगे। षडांग योग के बारे में भी हम थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त करेंगे। आपने षडांग योग के बारे में नहीं पढ़ा है तो आप yoga chudamani upanishad के वीडियो को देखिए, वहां पे आपको षडांग योग के बारे में जानकारी मिल जाएगी। नाद अनुसंधान द्वारा आत्मदर्शन, किस प्रकार से नाद अनुसंधान के द्वारा आत्मदर्शन होगा उसके बारे में भी हम जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों अब देखते हैं कि सिलेबस में आखिर क्या-क्या चीजें मेंशन हैं और हम एक टेबल के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे आखिर टू द पॉइंट स्टडी में हम क्या-क्या चीजें जानने वाले हैं। तो Dhyanabindu Upanishad कहते हैं कि Dhyanabindu Upanishad का केंद्रीय भाव ही ध्यान है। क्या है इसका केंद्रीय भाव? ध्यान है। और इसका शुभारंभ यानी स्टार्टिंग वे ही क्या है? ब्रह्म का ध्यान है। कहते हैं कि प्रारंभ में बताया गया है कि आपको क्या करना है, ध्यान पर फोकस करना है और ब्रह्म का ध्यान करना है। तो सिलेबस में क्या क्या चीजें दी हुई हैं? ध्यान योग का महत्व, प्रणव का स्वरूप, प्रणव ध्यान की विधि, षडांग योग क्या है, नाद अनुसंधान द्वारा आत्मदर्शन कैसे होगा उसके बारे में बताया गया है। आपको इन सारी चीजों पे विशेष ध्यान रखना है जो कि टेबल में दिया हुआ है कि Dhyanabindu Upanishad किस वेद से लिया गया, तो आपको याद रख लेना है किस वेद से रख लिया गया है, कृष्ण यजुर्वेद से लिया गया है। इसमें मंत्रों की बात करें तो इसमें 106 मंत्र हैं। इसमें षडांग योग की बात की गई है और इसमें 4 आसनों की भी बात की गई है। वो आसन कौन-कौन से हैं? सिद्धासन, भद्रासन, सिंहासन और पद्मासन। जैसा आप देख रहे हैं कि सभी उपनिषदों में जितने भी yoga upanishad आपने पढ़ा है वहां पे 72,000 नाड़ियों की बात की गई है। उसमें से भी 72 मेन नाड़ियां बताई गई हैं। उसमें भी जो 10 मुख्य नाड़ियां हैं उसमें भी 3 मुख्य नाड़ियां हैं। आपने सभी जगह देखा होगा कि वो 3 मुख्य नाड़ियां कौन-कौन सी है? ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना।
वो कौन कौन सी नाड़ियां हैं? ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना, इस प्रकार से। लेकिन Dhyana bindu upanishad में बताते हैं कि इन तीनों में भी सिर्फ एक नाड़ी जो है मुख्य है, वो कौन सी नाड़ी है? वो है सुषुम्ना नाड़ी। अभी हम आगे देखेंगे कि क्या बताया गया है। अब कहते हैं प्राण की संख्या कितनी है, तो बताते हैं यहाँ प्राणों की संख्या कितनी है, दस है। जैसा कि आपको मालूम होगा वो प्राण कौन कौन से हैं, पंच प्राण हैं और पांच उपप्राण हैं। पंच प्राण कौन कौन से? प्राण, अपान, समान, उदान और व्यान। और उपप्राण की बात करें तो वो कौन कौन से उपप्राण हैं? नाग, कूर्म, देवदत्त, कृकल और धनंजय। इस प्रकार से दस प्राणों की बात की गई है। मुद्राओं की बात करें तो यहाँ पे छह प्रकार की मुद्राओं की बात की गई है, जिसमें से बात करते हैं कि यहाँ पे तीन बंध हैं और तीन मुद्रा हैं। जब हम इन दोनों को एक साथ रखते हैं तो मुद्राओं के अंतर्गत ही आती है। वो कौन कौन सी मुद्रा है? मूल बंध, उड्डियान बंध, जालंधर बंध, खेचरी मुद्रा, वज्रौली और महामुद्रा की बात करते हैं। चक्रों की बात करें तो यहाँ पे चार प्रकार के चक्रों की बात करते हैं। जैसा कि आपने इसके पहले वाले उपनिषद में देखा होगा कि वहां पे छह प्रकार के चक्रों की बात कर रहे थे, षट चक्रों की बात कर रहे थे। किन किन उपनिषदों में आपने देखा था कि yoga chudamani upanishad में और आपने yoga tattva upanishad में देखा था, वहाँ छह प्रकार के चक्रों की बात की गई थी। लेकिन यहाँ पे विशेषता क्या है, स्पेशलिटी क्या है, तो यहाँ पे कहते हैं कि हम चार प्रकार के चक्रों को मानेंगे। अब बताते हैं कि प्रणव का स्वरूप कैसा है। तो कहते हैं प्रणव का स्वरूप कैसा है, इसके आठ अंग हैं, चार पैर हैं, तीन नेत्र हैं और पांच देव हैं। और इसके पहले वाले उपनिषद में आपने जरूर पढ़ा होगा, कहाँ पे yoga chudamani upanishad में गायत्री की बात की गई थी, अजपा गायत्री की बात की गई थी। तो कहते थे वहां पे कि आपको इक्कीस हजार छह सौ बार आपको क्या करना है, इस मंत्र का जाप करना है। तो यहाँ पर भी वही बताया गया है कि आपको इक्कीस हजार छह सौ बार आपको क्या करना है, अजपा गायत्री के अभ्यास को करना है। तो काफी छोटे-छोटे शब्दों में हमने ओवरव्यू को देख लिया कि Dhyana bindu upanishad में क्या-क्या चीजें जरूरी हैं। अब हम देखते हैं कि ध्यान योग का महत्व क्या है। तो बताते हैं, यदि शैलसमं पापं विस्तीर्ण बहुयोजनं विगते ध्यान योगेन नान्यो भेदः कदाचन। दोस्तों, आपने योग सूत्र पढ़ा ही होगा, वहां पे क्या कहते हैं कि जो आप इस समय कर्म कर रहे हो वो कर्म संस्कार के रूप में इकट्ठा होते हैं और संस्कार जो कि वासना बन जाती है और उसका जो फल है वो आपको आने वाले जन्मों में मिलते हैं। तो ठीक उसी प्रकार से कहते हैं कि आप जो भी कर्म करते हो वो अच्छे कर्म हो गए, वो बुरे कर्म हो गए, वो एक पर्वत के रूप में, एक पर्वत के रूप में क्या हो रहे हैं, इकट्ठा होते जा रहे हैं। बहुत बड़ा एक विशालकाय रूप आपके जो कर्म हैं वो का क्या कर रहे हैं, इकट्ठा हो रहे हैं। आपने जो पाप रूपी कर्म किया है, आपने पुण्य रूपी कर्म किया है, वो इकट्ठा हो रहे हैं। तो कि यहाँ पे कह रहे हैं कि आपने पाप रूपी जो कर्म किए हैं वो पर्वत के रूप में क्या हो रहे हैं, इकट्ठे हो रहे हैं। अब कहते हैं जो पाप रूपी जो कर्म है इसको आप कैसे नष्ट करोगे, तो बताते हैं सिर्फ एक ही माध्यम है, आप इन सारे चीजों को नष्ट कर सकते हैं सिर्फ किसके माध्यम से, ध्यान योग के माध्यम से। इसके सिवा और कोई भी साधन नहीं है। आप चाहो किसी और माध्यम से हम अपने पापों को नष्ट कर पाएं तो कहते हैं ऐसा संभव है ही नहीं। आप सिर्फ ध्यान योग के माध्यम से अपने पाप रूपी कर्मों को जो आपके इकट्ठे हो चुके हैं पर्वत के रूप में, उसे आप नष्ट कर सकते हैं। आगे बताते हैं, बीजाक्षरम परम बिंदुम नातदम तस्योपरि स्थिरम सशब्दम चाक्षरे क्षीणे क्षीणे निशब्दम परमं पदम। बीजाक्षर कहते हैं, बीजाक्षर, वो बीजाक्षर क्या है, ओमकार है, से परे बिंदु है। कहते हैं जो ओमकार है इससे भी ऊपर क्या है, बिंदु है। क्या कहते हैं कि ओमकार से ऊपर क्या है, बिंदु है, और उसके ऊपर नाद विद्वान है। कहते हैं और इसके ऊपर क्या है, नाद है, जिसमें मनोहर शब्द सुनाई देते हैं। तो कहते हैं ओमकार से ऊपर कौन है, बिंदु है, और बिंदु से ऊपर कौन है, नाद है। यानी ओमकार से भी श्रेष्ठ क्या है, नाद है। और नाद में क्या सुनाई देता है, एक सुंदर ध्वनि सुनाई देती है। जैसा आपने हठ योग प्रदीपिका में पढ़ा होगा कि नाद की बात करते हैं, नाद अनुसंधान की बात करते हैं, क्या कहते हैं कि नाद अनुसंधान वहां पे चार प्रकार के बताए गए हैं। कौन कौन से, आरंभ, घट, परिचय और निष्पत्ति। यानी कि नाद का मतलब होता है ध्वनि, यानी आवाज सुनाई देना। जब योगी जब योगी योग के अभ्यास को करते हुए बिल्कुल फाइनल स्टेज में आ जाता है, उस समय योगी को नाद सुनाई देता है, वही क्या है, वही सर्वश्रेष्ठ है। ओमकार से सर्वश्रेष्ठ क्या है, बिंदु है। बिंदु से सर्वश्रेष्ठ क्या है, नाद है।
अब बताते हैं कि आखिर परम पद है क्या। तो बता रहे हैं नाद ध्वनि के अक्षर में विलय हो जाने पर जो शब्द विहीन स्थिति होती है वही परम पद के नाम से जानी जाती है। कहते हैं जब आप नाद की ध्वनि में विलीन हो जाते हैं वहां पे शब्द की स्थिति भी नहीं होती है। यानी जैसा कि आपको बहुत प्रकार के नाद की स्थिति में आपको ध्वनि सुनाई देती है, छिड़छिड़ की आवाज़, वीणा की आवाज़, ढोल की आवाज़, ये सारी आवाज़ भी आपको उस स्थिति में नहीं सुनाई देती है। वह स्थिति क्या होती है? वह स्थिति ही परम पद होती है। आगे बताते हैं कि ब्रह्म की सत्ता क्या है। तो बता तो गेहूं की बाल इस प्रकार से होती है, आपने जरूर देखा होगा कैसी होती है, इस प्रकार से होती है। ये है आपका गेहूं की बाल, ठीक है। अब बता रहे हैं इसके नोक, जो एक गेहूं का बाल हो गया, इसकी नोक को कहते हैं कि एक लाख हिस्सा कर दिया जाए, इनको छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया जाए, एक लाख हिस्से कर दिया जाए। फिर अब जो आपने एक लाख हिस्से किए उसके भी आपको क्या करना है, एक लाख हिस्सा कर देना है। फिर आगे कहते हैं अब जो हिस्सा बचा, अब जो भाग बचा है, आपने एक लाख बार काटा, फिर काटने के बाद उसी छोटे टुकड़े को आपने एक लाख बार फिर काटा। तो अब कहते हैं अब जो हिस्सा बचा हुआ है उसको भी आपको क्या करना है, पचास हजार बार आपको और छोटे छोटे बिल्कुल बारीक छोटे छोटे टुकड़ों में काट देना है। अब कहते हैं कि आपने कटिंग कर दिया, अब कहते हैं जो सूक्ष्म स्तर का जो भाग बचता है उससे भी सूक्ष्म स्तर पर वो कौन है, वो ब्रह्म का अस्तित्व है। कहते हैं वही ब्रह्म है जो हमें दिखाई नहीं देता है। यानी जो ब्रह्म की सत्ता है बिल्कुल सूक्ष्म है, बिल्कुल सटल है, आप उसे देख नहीं सकते, वही ब्रह्म का अस्तित्व है। मुझे आशा नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आपको ब्रह्म की सत्ता के बारे में अच्छी प्रकार से अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी। अब देखते हैं कि आगे क्या बता रहे हैं Dhyanabindu Upanishad में। तो कहते हैं कि प्रणव के स्वरूप को आपको जानना है। कैसे आप जानोगे? जैसा कि आपने सिलेबस में देखा ही होगा, तो वहां पे बताया गया था कि आपको प्रणव के बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज गेन कर लेनी। आखिर प्रणव है क्या? आप योग के छात्र हैं तो आपको जरूर मालूम होगा कि प्रणव किन्हें कहा जाता है। तो प्रणव ओमकार को ही कहा जाता है। जैसे आपने योग दर्शन में पढ़ा होगा, तस्य वाचकः प्रणव, उसका नाम क्या है? प्रणव है। तज्जपस्तदर्थ भावनम, इस प्रकार से वहां पे बताया गया था। वह प्रणव कौन है? वह प्रणव ही ओमकार है। अब बताते हैं कि प्रणव के तीनों अंशों में लय होने वाले क्या क्या अंश हैं उसके। प्रणव, प्रणव के तीन अंश हैं, वो कौन कौन से हैं अंश? अकार, उकार और मकार। अब आगे बताते हैं कि जो लोक हैं, भूत हैं, वेद हैं और देव हैं, वर्ण हैं और गुण, किस प्रकार से ये ब्रह्म के अंश से जुड़े हुए हैं। तो बता रहे हैं जो लोक है अकार, पृथ्वी से इनका संबंध है। अंतरिक्ष का संबंध किससे है? उकार से है। और मकार का संबंध किससे है? दियो से है। तो इस प्रकार से आपको विशेष ध्यान रख लेना है कि पृथ्वी का रिलेशन किससे है, तो बताते हैं अकार से। अंतरिक्ष का रिलेशन किससे है, तो बताते हैं उकार से। और द्यो का रिलेशन किससे है? मकार से है। आगे बताते हैं जो पंच महाभूत हैं उनमें से अग्नि, वायु और सूर्य, इनका संबंध किस प्रकार से जो ओमकार की मात्राएं हैं उनसे है, तो बताते हैं अग्नि का संबंध अकार से, वायु का संबंध उकार से और मकार का संबंध सूर्य से है। अब बताते हैं जो वेद हैं, जो ओरिजिनल वेद हैं, जैसा कि आपको मालूम ही होगा, ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। अथर्ववेद जो कि अभी जल्दी ही बनाया गया है, आ, जो मुख्य वेद है नहीं, लेकिन लोग मानते हैं कि वेद चार प्रकार के होते हैं। उपनिषदों की बात करें तो वहां पे सिर्फ तीन प्रकार के वेद की ही बात की जाती है। तो कहते हैं कि अकार का संबंध ऋग्वेद से है, उकार का रिलेशन यजुर्वेद से, मकार का संबंध सामवेद से है। अब कहते हैं लोक जो है भू, भुआ और स्वह, तो इनका संबंध कैसे है? तो कहते हैं भू का संबंध अकार, भुआ का संबंध, भुआ का संबंध उकार और स्व का संबंध मकार से है। देव, अब कहते हैं अकार के देव कौन है? तो कहते हैं ब्रह्मा जी क्या हैं? अकार के देव हैं। तो अब आगे बताते हैं जो उकार है उनका संबंध किसने है? जो सृष्टि के पालनहार हैं विष्णु जी हैं, उनका संबंध उनसे है। मकार का संबंध किससे है? महेश्वर से है।
आगे बताते हैं इनका रंग कैसा है, इनका वर्ण कैसा है। तो अकार का वर्ण पीत है यानी पीला है। उकार का वर्ण कितना है? श्वेत है यानी सफेद है। मकार जो है उसका रंग कैसा है? कृष्ण है, काला है। इनका गुण कैसा है? अकार का गुण क्या है? रजोगुणी है। कैसा है अकार का गुण? तो रजोगुणी आपको विशेष ध्यान रखना है। उकार, उकार का जो गुण है वो कैसा है? सात्विक है। और मकार, मकार का गुण क्या है? तामसिक है। यदि आपने इसके पहले वाले उपनिषद को देखा होगा, पढ़ा होगा, समझा होगा, तो ये जो टेबल है आपको अच्छी प्रकार से क्लियर हो रहा होगा। यदि आपने नहीं दिया देखा है तो आप जरूर जा करके पिछली वाली वीडियो को आप जरूर देखें। अब आगे बताते हैं जो ओमकार है इसके आठ अंग हैं, चार पैर हैं, तीन नेत्र हैं, आंखें हैं और पांच देवता हैं, दैव हैं। वो कौन कौन से अंग हैं, वो कौन कौन से पैर हैं, वो कौन कौन से नेत्र हैं, वो कौन कौन से पांच देव हैं, उनकी हम आगे बात करेंगे। तो बढ़ते हैं हम आगे की तरफ। कहते हैं हमारे साथ हो रघुनाथ तो किस बात की चिंता। जब हमारे साथ रघुनाथ है तो हमें किस बात की चिंता, तो हमें चिंता नहीं रखनी है। कहते हैं चिंता चिता है, तो कभी भी आपको चिंता नहीं रखनी है, मस्ती के साथ पढ़ाई करते रहनी है। तो आगे बताते हैं वो आठ अंग कौन कौन से किसके? ओमकार के। तो बता, बताते हैं वो अंग हैं अकार, उकार, मकार, नाद, बिंदु, कला, कलातीत और उससे परे। पहला आपका हो गया अकार, दूसरा उकार, तीसरा मकार, चौथा नाद, पांचवा बिंदु, छठा कला, सातवां कलातीत और उससे भी जो परे है वो आठवें नंबर का अंग है किसका? ओमकार का। अब बताते हैं जो ओमकार है उसके चार पैर हैं, तो इन्होंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक व्यष्टि परक और दूसरा समष्टि परक। व्यष्टि परक में क्या क्या चीजें आती हैं? विश्व, तेजस, प्राज्ञ, तुरी। और समष्टि परक में क्या क्या चीजें आती हैं? विराट, सूत्र, बीज, तुर्य। आगे बताते हैं कि जो ओमकार है उसके तीन नेत्र हैं, वो कौन कौन से तीन नेत्र हैं, अब हम उनकी बात करते हैं। तो बताते हैं कि जागृत, स्वप्न और सुसुप्ति क्या है, इनके तीन नेत्र हैं। और ओमकार के नेत्रों में भी तीन शरीर हैं, स्थूल, सूक्ष्म और कारण। ये क्या है? तीन शरीर हैं और इसके तीन गुण भी हैं। कौन कौन से गुण हैं? सत, रज और तम। आगे बताते हैं, ओमकार की तीन शक्तियां हैं। वो शक्तियां कौन कौन सी? ज्ञान, इच्छा और क्रिया। इसके तीन काल हैं, यानी कि इसके तीन टाइम हैं। वो कौन कौन से टाइम हैं? भूत, वर्तमान और भविष्य। इसके पांच देव भी हैं, जैसा कि आपने पहले ही देखा, ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र, ईश्वर और सदाशिव। इन पांचों देवों के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए और यहाँ पे जो जो चीज़ें मेंशन की गई है आप इसे अच्छे से रट लीजिए, याद कर लीजिए, क्योंकि क्वेश्चन कहाँ से आ जाए हमें भी नहीं मालूम है, आपको भी नहीं मालूम है। आगे बात करते हैं, क्या बात करते हैं, कौन ब्राह्मण नहीं है, किसे हम ब्राह्मण नहीं कह सकते? तो बताते हैं, जो ओमकार को नहीं जानता, ओमकार के स्वरूप को नहीं जानता, ओमकार आखिर है क्या, वो ब्राह्मण नहीं है, यानी वो अज्ञानी है। ऐसी बात करते हैं Dhyanabindu upanishad में। अब यहाँ पे Dhyanabindu upanishad में बताया गया है कि प्रणव की विधि क्या है, कैसे हम प्रणव के ध्यान को करेंगे, कैसे हम प्रणव के बारे में जानेंगे, उसकी विधि है क्या। तो कहते हैं प्रणवो धनुः सरो ह्यात्मा ब्रह्म तल्लक्ष्यम उच्यते। अब बताते हैं जो प्रणव है वो क्या है, वो प्रणव धनुष है। प्रणव को यहाँ पे धनुष की संज्ञा दी गई है, यहाँ पे प्रणव को धनुष की संज्ञा दी गई है। और आत्मा क्या है, आत्मा क्या है, आत्मा बाण है। क्या है? आत्मा एरो है। प्रणव क्या है? आपका धनुष है। और जो आत्मा है वो क्या है? बाण है, एरो है। और ब्रह्म क्या है? ब्रह्म जो है लक्ष्य है। ब्रह्म को यहाँ पे लक्ष्य बताया गया है, क्योंकि हर एक योगी का उद्देश्य होता है कि वह ब्रह्म में लीन हो जाए, ब्रह्म की प्राप्ति हो जाए। वो कैसे हो सकता है? तो कहते हैं आपको प्रणव का ध्यान करना है। कैसे ध्यान करना है? प्रणव को मानना है कि वो क्या है? धनुष है। और जो आपकी आत्मा है, प्रणव का भेदन करना है। कैसे करोगे? आत्मा के माध्यम से करोगे। उस आत्मा को आपको बाण समझना है, एरो समझना है। और लक्ष्य कैसे बनाना है? ब्रह्म को लक्ष्य मान लेना है। जैसे आप UGC NET की तैयारी कर रहे हो तो आपको क्या-क्या चीजें जरूरी है। आपका टारगेट हुआ होगा जेआरएफ, कि आपको जेआरएफ पाना है। तो आप जेआरएफ को कैसे गेन करोगे? पहली बात, उस जेआरएफ को पाने के लिए आपको एक स्ट्रेटजी बनानी होगी, ठीक है। आपने एक रास्ता क्लियर कर लिया, आपने एक स्ट्रेटजी बना लिया, वो क्या है? प्रणव है। अब कैसे करोगी आप? स्वाध्याय के माध्यम से। उस स्वाध्याय मान लीजिए वो आपकी आत्मा हो गई स्वाध्याय, ठीक है। तो हम इस प्रकार से मान सकते हैं कि जो प्रणव है वो धनुष है, आत्मा बाण है, ब्रह्मा लक्ष्य है। आगे बता रहे हैं कि बिना आलस्य किए बाण से लक्ष्य का भेदन करना चाहिए, जिसे निवृत्ति होती है, जिससे क्या होगा, निवृत्ति हो जाएगी, यानी कि मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। हमारा मेन गोल क्या है? हमें जेआरएफ पाना है। यदि जेआरएफ पाने के लिए आप मेहनत नहीं करते हो, आप आलस्य करते हो, तो क्या आप जेआरएफ को अचीव कर पाओगे? क्या आप अपने सपने को पूरा कर पाओगे? तो वो जो सपना है जेआरएफ का, वो सपना क्या है? वही ब्रह्म है, और आलस्य क्या है? वो बाधा है। तो उस ब्रह्म को पाने के लिए आपको प्रणव रूपी धनुष चलाना होगा और उसमें तीर कौन सा इस्तेमाल करना होगा? आत्मा रूपी तीर इस्तेमाल करना होगा। अब आगे बताते हैं जो ओमकार है उसकी उत्पत्ति कैसी है, होती है, उसका ओरिजिन पॉइंट क्या है। तो बताते हैं Dhyanabindu उपनिषद में ओमकार की उत्पत्ति देवों की, कहते हैं कि ओमकार की उत्पत्ति देवों से हुई, स्वरों से हुई, त्रिलोक से हुई और संपूर्ण जगत में ओमकार ही व्याप्त है। कहते हैं ओमकार की उत्पत्ति में कौन-कौन हेल्पफुल है? तो कहते हैं देवों ने सहायता की, स्वरों के माध्यम से हुआ, तीनों लोकों के माध्यम से हुआ और ओमकार पूरे संपूर्ण में विश्व में व्याप्त है। ओमकार के बिना यह सृष्टि है ही नहीं, ऐसा आपको मानना है। अभी आपने देखा कि ओमकार का स्वरूप क्या था, ओमकार का ध्यान कैसे करना है। अब बताते हैं, जब आप ओमकार के स्वरूप को आपने जान लिया, आपने ध्यान कर लिया, अब बेनिफिट क्या होने वाले हैं, इसके फल क्या होंगे, तो, तो बताते हैं आगे। ह्रस्वो दहति पापनि दीर्घः संपरप्रद्यो अव्यः अर्थमात्रा समायुक्तः प्रणवो मोक्षदायकः। बताते हैं कि ओमकार का फल क्या होगा जब आप ओमकार के ह्रस्व अंश के अभ्यास करते हैं तो उससे क्या होगा, पापों का दहन हो जाएगा, आपके जो पाप है वो जल के भस्म हो जाएंगे। यदि आप ओमकार के दीर्घ अंश का अभ्यास करते हैं, ध्यान विधि अप्लाई करते हैं, तो अक्षय संपदा, आपको अक्षय संपदा प्रा-, प्राप्त होगी।
आगे क्या बताते हैं, यदि आप ओमकार के अर्ध मात्रा का ध्यान करते हैं, अभ्यास करते हैं, तो आपको मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पे बताया गया है। आगे क्या बताते हैं कि परमात्मा का ध्यान आखिर कहाँ करें। ठीक है, आपके मन में भी प्रश्न उठता होगा कि यहाँ पे ओमकार के बारे में बातें की जा रही है तो आगे हम क्या करें। तो बताते हैं कि परमात्मा का ध्यान आपको करना है, कैसे करना है, कहाँ पे करना है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। वृत्त पद कर्णिका मध्ये स्थिर दीप निभाकृतिम अंगुष्ठ मात्रम अचलम ध्यायेत ओमकारम ईश्वरम। अब हम इसके भाव को समझने का प्रयास करते हैं तो बताते हैं यहाँ पे आपको अपने हृदय में क्या समझना है कि एक ज्योति जल रही है, वो कैसी है, वो अंगुष्ठ मात्र है। ऐसा आपको समझना है कि ओमकार का आकार है और वहीं पे आपको परमात्मा का ध्यान करना है। आपने उपनिषदों में देखा होगा, वहां पे भी बताया जा रहा है कि परमात्मा क्या है, अंगुष्ठ मात्र है। यहाँ पे भी वही बात हो रही है, परमात्मा एक दीपक के ज्योति की भांति है, वो कैसी है, हमारे हृदय में बसी हुई है, अंगुष्ठ मात्र। अब आगे बात करते हैं कि प्राणायाम के देवता कौन-कौन से हैं। ईड़ा से उदर में वायु भरकर देह के बीच में ज्योतिमय ओम का ध्यान। फिर आपको क्या करना है, पूरक, कुंभक और रेचक कर देना है। तो कैसे आपको प्राणायाम का अभ्यास करना है, ईड़ा से यानी कि आपको लेफ्ट नोस्ट्रल से एयर को लेना है और आपको ज्योतिर्मय ओम का ध्यान करना है। आपने ध्यान कर लिया, आपको क्या करना है, फिर पूरक करना है। पूरक करते हुए आपको ब्रह्म का ध्यान रखना है, ब्रह्म का ध्यान करना है। क्या करना है, आपको ब्रह्म का ध्यान करना है। फिर इसके बाद कुंभक करते हुए यानी ब्रेथ को होल्ड करते हुए आपको विष्णु जी का ध्यान करना है और जैसे ही आप रेचक कर रहे हो वैसे आपको भगवान रुद्र का ध्यान करना है। तो इस प्रकार से Dhyana bindu उपनिषद में बताया गया है कि प्राणायाम के देव कौन है, ब्रह्मा, विष्णु और रुद्र हैं। प्यारे दोस्तों, काफ़ी इजी तरीके से आपने बहुत सारी चीज़ें सीखी है। मुझे विश्वास है कि आप आगे भी इसी प्रकार से लर्निंग करते रहोगे। तो देखते हैं आगे क्या-क्या चीज़ें और भी बताई गई हैं, उसके बारे में भी हम स्टडी करते हैं। चलिए जी मित्रों, अब देखते हैं आगे क्या बताया जा रहा है। तो बताते हैं कि हृदय कमल का स्वरूप कैसा है, उसकी बात करते हैं। कहते हैं कि जो हृदय कमल है, ठीक है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हृदय कमल यहाँ पे दिया हुआ है। कैसा है हृदय कमल? इस प्रकार से हृदय का कमल है, ठीक है, ये है आपका हृदय कमल हो गया। तो इसमें क्या है, आठ दल हैं। जो हृदय कमल है उसमें क्या है, आठ दल हैं और इसमें बत्तीस पंखुड़ियां हैं।
अब बताते आगे क्या चल रहा है। कहते हैं उसके बीच में सूर्य है। ये क्या है? इसके बीच में सूर्य है। क्या है? इसके बीच में सूर्य है। और सूर्य के बीच में चंद्रमा है और इसके भी बीच में क्या है? चंद्रमा है। क्या है? चंद्रमा है। और चंद्रमा के बीच में क्या है? चंद्रमा के बीच में एक अग्नि है। क्या है? अग्नि है, यानी कि फायर है। और अग्नि के बीच में क्या है? एक दीप्ति है, एक प्रकाश है। क्या है? एक दीप्ति है, एक प्रकाश है। उसके बीच में पीठ स्थान है। यहाँ पे क्या है? इसके बीच में भी और अंदर जाएंगे, डीपर जाएंगे तो क्या स्थित है? पीठ स्थान है। और इसके भी अंदर हम जा रहे हैं तो क्या बताते हैं कि इसके बीच में, पीठ स्थान के बीच में क्या है? प्रभु वासुदेव यहाँ पे विराजित हैं। कौन है? प्रभु वासुदेव यहाँ पे प्रतिष्ठित हैं। अब बताते हैं जो पीठ स्थान है उसके बीच पे, यानी बिल्कुल भी सूक्ष्म स्तर पे, सटल लेवल पे कौन है? प्रभु वासुदेव हैं, जो वत्स, कौस्तुभ, मणि एवं समस्त मुक्ताओं से विशेष रूप से सुशोभित हैं। कहते हैं कि जो प्रभु वासुदेव हैं वो मणि से और मुक्ताओं से सुशोभित हैं। तो आपको कैसे याद रखना है? जो हृदय का कमल है उसमें आठ दल हैं और बत्तीस पंखुड़ियां हैं। और उनके बीच में क्या है? सूर्य है। सूर्य के बीच में चंद्रमा है, चंद्रमा के बीच में अग्नि है, अग्नि के बीच में एक दीप्ति है, यानी प्रकाश है, एक किरण है, एक चमकता हुआ प्रकाश है। उसके बीच में क्या है? पीठ स्थान है। पीठ स्थान के बीच में भी वासुदेव प्रभु निवास करते हैं, जो बड़े ही सुशोभित हैं, बड़े ही आ, एनर्जी से भरे हुए हैं। ऊर्जाओं की जो स्रोत है वो कौन है? प्रभु हैं। वो प्रभु कौन है? वासुदेव हैं। प्यारे दोस्तों, आपको काफी अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा कि वासुदेव कहाँ पे हैं, हृदय कमल के रूप में स्थित हैं। अब आगे बताते हैं कि ध्यान कैसे करना है। जो वासुदेव हैं प्रभु, जो हृदय कमल में स्थित है, काफी सूक्ष्म अवस्था में हैं, उनका ध्यान हम कैसे करेंगे? तो बताते हैं, शुद्ध स्फटिक के समान करोड़ों चंद्रमाओं की कांति वाले महाविष्णु का ध्यान करना है। कहते हैं जो वासुदेव हैं वो कैसे हैं? बिल्कुल शुद्ध हैं, प्योर हैं। कैसे? एक मणि के समान हैं।
जहां पे करोड़ों चंद्रमाओं से वो क्या है, युक्त हैं। ऐसा आपको ध्यान करना है, महाविष्णु का ध्यान करना है। ध्यान किसका करना है? महाविष्णु का करना है। वो कैसे हैं? वो शुद्ध मणि के समान है और वो करोड़ों चंद्रमाओं की क्रांति से प्रकाश से युक्त हैं। कौन है? महाविष्णु जी युक्त हैं। अभी आपने हृदय कमल के स्वरूप को जाना, तो अब देखिए यहाँ पे काफी छोटे शब्दों में बताया गया है। क्या बताया गया है? हृदय कमल जो कि आठ दल हैं, बत्तीस पंखुड़ियों से युक्त है। उसके अंदर सूर्य है, सूर्य के अंदर चंद्र है, चंद्र के अंदर क्या है? अग्नि है, अग्नि के अंदर क्या हो रही है? दीप्ति हो रही है, प्रकाश चल रहा है। उसके अंदर क्या है? पीठ स्थान है, और उसके भी अंदर कौन है? वासुदेव प्रभु जी हैं। अब देखते हैं आगे क्या बताते हैं यो Dhyanabindu upanishad में। प्यारे दोस्तों, अब देखते हैं कि आगे क्या बताया जा रहा है। तो बताते हैं कि प्राणायाम के साथ आपको ध्यान करना है। किन किन चीजों पर ध्यान करना है? एक तो पहला आपको स्थान पर ध्यान रखना है, इसके रंग पे ध्यान रखना है, और जब आप ध्यान करते हो तो किनका ध्यान करना है, किस देव का ध्यान करना है, उसकी बात करते हैं। अब बताते हैं कि जब आप पूरक करते हो तो आपका ध्यान कहाँ पे होना चाहिए। तो कहते हैं आपका ध्यान नाभि स्थान पे होना चाहिए। रंग उसका कैसा होगा? अतसी पुष्प के समान होगा। और इसके देव कौन है? इसके देव महाविष्णु जी हैं। जब आप कुंभक के अभ्यास को करते हो, प्राणायाम करते हुए, तो आपका ध्यान हृदय पे होना चाहिए, जिसका रंग कैसा है? लाल वर्ण है। और यहाँ पे आपको भगवान ब्रह्म का ध्यान करना है। जब आप रेचक करते हैं तो आपका ध्यान कहाँ पे होना चाहिए? आपका ध्यान ललाट पर होना चाहिए, फोरहेड पे होना चाहिए, माथे पर होना चाहिए। उसका रंग कैसा होगा? उसका रंग कहते हैं श्वेत वर्ण के समान है। और उसके देव कौन है? उसके देव हैं भगवान शिव जी हैं। अब आगे क्या बताया जा रहा है उसको भी हमें काफी ध्यान से आपको पढ़ना है, समझना है। तो क्या कहते हैं, जिस जिस प्रकार कमल नाल से जल को धीरे धीरे खींचते हैं, उसी प्रकार योगी योगस्थ होकर प्राणायाम द्वारा वायु को धीरे धीरे ऊर्ध्व की ओर ले जाता है। कहते हैं जो कमल का नाल है, आपने कमल को देखा होगा, तालाब में जो कमल रहता है, आपने वहां पे देखा होगा कि कैसे कमल जल को ग्रहण करता है, कैसे धीरे धीरे अपने अपने नाल से ये जो स्टीम होती है इससे जल को धीरे धीरे खींचता है। तो उसी प्रकार से योगी को धीरे धीरे प्राणायाम के अभ्यास करना है। जब योगी प्राणायाम के अभ्यास को धीरे धीरे करता है तो जो उसका अपान वायु है, नीचे की तरफ क्या है, अपान वायु है, वो ऊपर की तरफ ऊर्ध्वगामी हो जाती है, जो प्राण की तरफ ऊर्ध्वगामी हो जाती है। प्यारे दोस्तों, अब देखते हैं आगे क्या बताया जा रहा है। तो कहते हैं कुंडलिनी का लय कैसे होगा। तो कहते हैं प्रणव की अर्ध मात्रा को 80 तो कहते हैं प्रणव की अर्ध मात्रा को रस्सी मानकर आपको क्या करना है, प्रणव की जो अर्ध मात्रा है उसको रस्सी मान लेना है। और आपका जो हृदय कमल है उसे आपको कुआं समझ लेना है, कूप समझ लेना है, जहां पे सुषुम्ना रहती है। मार कुंडलनी को जल रूपा, और जो उसके कुएं के अंदर जो जल है वो क्या है, वो कुंडलनी रूप है, उसको भूमध्य में लेकर जाना है। अब आगे देखिए काफी छोटे शब्दों में क्या बताया गया है। हृदय कमल रूपी कूप नाल क्या है, सुषुम्ना जो है वो मार्ग है, और जल रूपा कौन है, वो कुंडलनी है। तो इस प्रकार से आपको विशेष ध्यान रख लेनी है। तो प्यारे दोस्तों अब देखते हैं आगे क्या बताते हैं। तो कहते हैं कि ब्रह्म का स्थान आखिर है क्या, प्रश्न उठ रहा है। तो कहते हैं नासिका के मूल भाग से, जो नासिका है ना, इसका जो मूल भाग है इससे ऊपर और भूमध्य के बीच में, कहते हैं जो ललाट है वो क्या है, एक अमृत का स्थान है, वहीं पे ब्रह्म रहते हैं। ब्रह्म कहाँ पे रहते हैं, नासिका से ऊपर भूमध्य के बीच में जो ललाट है वहां पे कौन रहता है, वहां पे रहते हैं आपके ब्रह्म रहते हैं। तो यहाँ पे बात की जा रही है षडांग योग की। तो क्या कहते हैं षडांग योग को हम थोड़ा सा जानते हैं काफी छोटे शब्दों में। आसनम प्राण संरोधः प्रत्याहारस्य धारणा आसनम समाधिरेतानि योग अंगानि भवन्ति षड। प्यारे दोस्तों अब हम बात करते हैं षडांग योग की। आपने काफी टेक्स्ट में पढ़ा होगा, ग्रंथों में पढ़ा होगा, वहां पे मेंशन है अष्टांग योग, चतुरंग योग, सप्तांग योग, लेकिन यहाँ पे षडांग योग की बात करते हैं। आपको एक प्रश्न का आंसर देना है, इसके पहले आपने किस yoga upanishad में षडांग योग के बारे में पढ़ा था, आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना है। तो आपको जरूर मालूम होगा, आपने जरूर याद किया होगा अष्टांग योग कितने होते हैं, वो कौन कौन से हैं, आपको याद होगा वो कौन कौन से हैं। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यम और नियम नहीं दिए हुए हैं। यहाँ पे षडांग योग में आसन से प्रारंभ होता है। तो यहाँ पे क्या क्या चीजें बताई गई हैं, आसन जो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, सूरज सर ने आसन के अभ्यास को किया है। अब आगे बात करते हैं प्राणायाम। यहाँ पे आपको फिगर के माध्यम से बताया गया है प्राणायाम के अभ्यास को। प्रत्याहार, आपको क्या करना है, अपने इंद्रियों को कंट्रोल करना है, विड्रॉल फ्रॉम द सेंसेस. आपको क्या करना है, इंद्रियों को कंट्रोल करना है, वही क्या है, प्रत्याहार है। धारणा, एक जगह अपने ध्यान को फोकस करना है। इसके पहले वाले आपने उपनिषद में पढ़ा होगा, वहां पे ध्यान की बात करते थे, किन किन चीजों पे ध्यान करना था। वहां पे yoga tattva upanishad में पंच महाभूतों पर ध्यान करना था, लेकिन यहाँ पे ऐसी कोई बात नहीं की गई है। तो आपको ध्यान करना है और जो लास्ट स्टेज है उसका नाम क्या है? समाधि। तो षडांग योग में क्या क्या चीजें आती हैं? आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। अब देखते हैं कि आखिर आसन कितने प्रकार के बताए गए हैं Dhyanabindu Upanishad में। तो क्या भगवान शिव कहते हैं इस उपनिषद में? भगवान शिव कहते हैं कि इस संसार में जितने भी प्रजातियां हैं, जितने भी जीव हैं, उतने आसन हैं। बहुत सारे यहाँ पे आसनों की बात की गई है, लेकिन कहते हैं जो प्रमुख आसन है इन सारे चीजों में से वो कौन कौन से आसन हैं? सिद्ध सिद्धम भद्रम तथा सिंहम पद्मम चेति चतुष्टयम। कहते हैं कि मुख्य चार ही आसन हैं, वो कौन कौन से हैं? सिद्धासन, भद्रासन, सिंहासन और पद्मासन की बात यहाँ पे बताई गई है। Thank you so much दोस्तों, आपने अपने धैर्य को बना के रखा और काफ़ी लंबे समय तक मेरे साथ बने रहे। यदि कोई भी सुझाव हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपके कमेंट के माध्यम से हम अपने अंदर और इम्प्रूवमेंट करेंगे। धन्यवाद, अपना ध्यान रखें।